Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्राचीन इतिहास तथा संस्कृति के प्रमुख स्थल शाकल और वैशाली के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियोज़ में हमने प्राचीनकालीन जो प्रमुख स्थल हैं उनके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है, कई स्थलों के बारे में पढ़ा है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अतः वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा और एग्जाम की तैयारी करिएगा, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं प्रमुख स्थल शाकल एवं वैशाली। तो सबसे पहले है प्रमुख स्थल शाकल। तो देखिएगा शाकल है कहाँ पर, ठीक है। तो पाकिस्तान का जो सियालकोट नामक स्थान है, इसी का ही प्राचीन समय में शाकल नाम था, ठीक है। महाभारत के अनुसार यहाँ मद्र देश की राजधानी थी। यहाँ का राजा शल्य था। बौद्ध ग्रंथ इसे सागल तथा यूनानी मंगल कहते हैं। यूनानी लेखकों के अनुसार सिकंदर के समय यहाँ कठगण जाति का शासन था। इस जाति के लोग पंजाब के सबसे वीर जातियों में थे। नगर के चतुर्दिक ऊंची दीवार तथा गहरी खाई बनी हुई थी। प्रसिद्ध यवन शासक मेनांडर ने यहीं अपनी राजधानी बसाई थी। तो जो यवन शासक था मेनांडर, उसने शाकल में ही अपनी राजधानी बसाई थी, ठीक है। अब देखिएगा मिलिंद पन्नों में इसे यौन कानम नगर कहा गया है। तो मिलिंद पन्नों में यौन कानम नगर किसे कहा गया है? शाकल को। इस ग्रंथ में नगर के वैभव का वर्णन मिलता है। यहाँ आराम, उद्यान तथा तड़ाग बने हुए थे। चारों ओर प्राकार तथा परिखा थी। नगर में सुंदर सड़कें, नालियों, चौराहे तथा ऊंचे ऊंचे राजप्रासाद थे। नागरिक सुखी तथा समृद्ध थे। सातवीं शताब्दी के यात्री वेनसांग ने भी इस नगर का उल्लेख किया है। उसके अनुसार यह हूण नरेश मिहिरकुल की राजधानी थी, ठीक है। तो जो वेनसांग है उसके अनुसार जो शाकल है यह है हूण नरेश मिहिरकुल की राजधानी थी। वेनसांग ने इसे वीरान पाया। यहाँ एक विहार था जिसमें एक सौ हीनयानी भिक्षु रहते थे। नगर में स्थित दो स्तूपों को भी उसने देखा था। तो ये आपका प्रमुख स्थल था शाकल, जिसके बारे में इम्पोर्टेंट बातें हमने आपको बताई हैं। एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं, तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। अब आता है दूसरा स्थल है वैशाली।
बिहार प्रांत के मुजफ्फर मुजफ्फरपुर ज़िले से 20 मील दक्षिण पश्चिम की ओर स्थित बसाड़ नामक स्थान ही प्राचीन काल का वैशाली नगर था। रामायण में इसे विशाला कहा गया है। बुद्ध काल में यहाँ लिच्छवियों का प्रसिद्ध गणराज्य था। यह गणराज्यों में सबसे बड़ा और शक्तिशाली था। तो गणराज्य जो थे, उनमें सबसे बड़ा और शक्तिशाली गणराज्य कौन सा था? वैशाली। इसकी केंद्रीय समिति में सात हज़ार सात सौ सात राजा थे। वैशाली बुद्ध काल का एक महत्वपूर्ण स्थल था। ललित विस्तार में इसे महानगर भी कहा गया है। जैन तथा बौद्ध धर्म का केंद्र वैशाली था। महावीर ने अपने जीवन के प्रारंभिक तीस वर्ष यहीं बिताए तथा कई बार उन्होंने यहाँ उपदेश भी दिए। उनकी माता त्रिशला वैशाली गण के प्रमुख चेटक की बहन थी। गौतम बुद्ध को भी यह नगर बहुत प्रिय था। लिच्छवियों ने उनके ठहरने के लिए महावन में कुटाग्रशाला का निर्माण करवाया था। यहाँ बुद्ध ने कई बार उपदेश दिए थे। इस नगर की प्रसिद्ध वधु आम्रपाली उनकी शिष्या बनी। तो महात्मा जो बुद्ध हैं, उनकी जो प्रसिद्ध शिष्या थी आम्रपाली। उसके भिक्षु संघ के लिए अम्रवाटिका दान में दिया था। लिच्छवी राज्य बड़ा समृद्ध एवं शक्तिशाली था। मगध नरेश अजात शत्रु ने कूटनीति द्वारा फूट डलवा दी तथा फिर उस पर अधिकार कर लिया। उसके बाद लिच्छवी दीर्घकाल तक दबे रहे। कुषाणों के पतन के बाद तथा गुप्तों के उदय के समय गंगा घाटी पर उन्होंने पुनः अपनी स्वाधीनता घोषित कर दी थी। फाहियान तथा ह्वेनसांग दोनों ने वैशाली नगर का वर्णन किया है। उन्होंने इसकी संपन्नता का वर्णन किया है। यहाँ कई स्तूप तथा विहार थे। लोग सच्चे और ईमानदार थे। भूमि बड़ी उपजाऊ थी। ह्वेनसांग ने वैशाली की द्वितीय बौद्ध संगीति का उल्लेख किया है, जिसमें 700 भिक्षुओं ने भाग लिया था। वैशाली के समीप ही बखीरा है, जहाँ से अशोक का सिंह शीर्ष स्तंभ लेख मिलता है। बसाट के खंडहरों में राजप्रसाद एवं स्तूप के अवशेष है। यहाँ से कुछ मुद्राएँ भी मिलती हैं। यहाँ के टीले की खुदाई ब्लाक महोदय ने की थी। 1903-4 से उन्नीस सौ अट्ठावन बासठ ईस्वी तक। यहाँ पाँच उत्खननों में बड़े पैमाने पर खुदाई की गई। उपलब्ध भौतिक अवशेषों से सूचित होता है कि ईसा पूर्व 50 से लेकर 200 ईस्वी तक यहाँ एक समृद्ध नगर था। कुषाणकालीन अवशेषों में सुराहीनुमा हजारे, गहरे कटोरे, ईंटों के मकान तथा सतहत्तर फुट लंबी एक दीवार यहाँ पर, यहाँ से हमें मिलते हैं। कुषाणकालीन सिक्के तथा लगभग 2000 मुहरें यहाँ से मिलती हैं, जिनमें अधिकांशतः शिल्पियों, व्यापारियों, सौदागरों एवं उनके नियमों की हैं। गुप्तकालीन अवशेष ऊँचे अपेक्षाकृत गठिया किस्म के हैं, जिनसे नगर के पतन की धारणा बनती है। ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पर हमने प्राचीनकालीन स्थलों के बारे में जानकारी प्राप्त की। तो ये जो स्थल हैं ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को आप बार-बार देखें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। यदि आपके पास कोई सुझाव हो हमारे लिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।